नमस्कार दोस्तों मैं मधुरानी स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल हेल्धी ट्रिक में आज के इस वीडियो में मैं एक बार फिर लाई हूँ अल्टास एप्टी 15 एक्ष्टेट इससे पहले के वीडियो में हमने जाना था कि एप्टी 15 में कौन-कौन से 15 प्रकार के फल सामिल है और उसके क्या-क्या बेनिफीट है इस वीडियो में हम यह जानेंगे कि Apti 15 Extract में कौन-कौन से खनिस्तर तो सामिल है और वह हमारी बॉडी को कौन-कौन से बेनिफिट देता है Apti 15 Extract एक प्रीमियम कंसंटेट फ्रूट एक्स्टरेट है जो 15 प्रकार के फ़लो के संयोजन से तयार किया गया है इसमें सामिल है अकाई बेरी, ग्लू बेरी, गोजी बेरी, ड्रैगन फ्रूट, ग्रेप सीट, गुआवा, ओरेंज, पेर, क्रैंड बेरी, सी बक्थन, पॉनो ग्रैनेट, पाइनेपल, मैंगो, बनाना और पपाया 15-15, विटामिन, खनीज, आयरन, फॉलेट, मैंगनीज, और एंटी आउक्सिडेंट तथा फाइबर से भरपूर है तो चलिए जानते हैं कि यह सभी तो तो हमारे सरीर के लिए कितने बेनिफिचियल है सबसे पहले बात करते हैं फाइबर की तो फाइबर आपको लंबे समय तक स्वस्त जीवन प्रदान करने में मदद करता है जो इसका सही मात्रा में सेवन करते हैं उन्हें हिर्दै रोग, मोटापा, टाइब टू डैवर्टीज और उच्च रक्त चाप तथा पाचा से संबंदी जो बिमार्य होती है उससे छुटकारा दिलाने में यह मदद करता है नेश्ट हम बात करते हैं विटामिन की तो हमारे सरीर को प्रति दिन कारे करने के लिए विटामिन की जरूरत पड़ती है जैसे की रग्त कोशिकाओं का निर्मान करना, हड्डियों के उतक का निर्मान करना, तंद्रिका तंद्र को सुचारू रूप से चलाना, प्रणाली को मजबूत बनाना अगर आपके सरीर में विटामिन की कमी हो जाए तो आपको गंभीर से गंभीर बीमारियां हो सकती है। पोटेशियम, क्लोराइट और सलफर सामिल है। वहीं ट्रेस खनीजों में आयरन, मैगनीज, कापर, सोडियम, जींग, कोबार, फ्लोराइट और सेलेनियम सामिल है। नेच्ट है फोलेट, फल और कुछ खाद्य पदार्थों में सभाविक रूप से मौजूद होता है। यह हमारे सरीर में लावरक्त कोशिकाओं को बढ़ाने में मदर करता है। DNA के निर्मान में कोशिकाओं के विभाजन में आपके सरीर को फॉलेट की जरुवत पड़ती है। नेच्ट है एंटी आउक्सिडेंट, एंटी आउक्सिडेंट वह गुण हैं जो मुक्त कणों के दूस प्रभाव से आपके सरीर को बचाते हैं। आपकी बॉड़ी मुक्त कणों को संतुली करने के लिए एंटी आउक्सिडेंट का उप्योग करती है और यह अन्य कोशी काम को भी नुक्सान पहुचाने से रोकती है। यह आपके सरीर में प्रतिदच्चा पणाली को भी बढ़ाती है। नेइसन हम भाप करते हैं कार्बो हाइडरेट की। कारबो हाइडरेट कार्बन, हाइडरोजन और आक्सिजन से मिलकर बंा होता है। यह आपके सरीर का उड़जा का मुखी स्त्रोथ है। कार्बोहेडरेट, दिमाग, गुर्दे, हिर्दय की मास पेशिया और तंत्रिका तंत्र को इंधन देने का कारिय करता है यह आपकी पाचन प्रक्रिया में सहायता करता है, रत में कोलिस्टरॉल के इस्तर को नियंतरीत करता है और आपको स्वस्थ रखता है तो दोस्तों यह था एप्टी 15 में सामीर तत्व और उनके बेनिफिट, तो चलिए जानते हैं कि एप्टी 15 का रेगुलर इस्तमाल हमें कौन-कौन से बेनिफिट देता है एप्टी 15 में ऐसे 15 प्रकार के फ्रूट शामीर है जो नियुक्रिशन से भरा हुआ है और इसका डेली सेवन हमारे सरीर में नियुक्रिशन की कमी को पूरा करता है इसका सेवन आपके सरीर को भरपूर मात्रा में कोशक तक्तों देने में सक्षम है और यहां एंटी आउक्सिडन से भरा है यह सरीर की कोशिकाओं और उतकों को मुक्त कड़ों के दूस प्रभाव से बचाने में मदद करता है यहां आपके पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है और हिर्दय को भी स्वस्त रखने में मदद करता है इसका सेवन आपको एक अच्छा स्वास्थलाब देता है और रेगुलर इसका इस्तमाल आपके वजन को भी कम करता है यहां आपके सरीर को आंतित रूप से तो बहुत सारे बेनेफिट देता ही है साथ ही इसका सेवन आपके बाहरी तोचा को भी उज्जोल बनाये रखने में मदद करता है यह सारे बेनेफिट हमें Apti 15 के यूज से मिलते है तो चलिए जानते है इसे इस्तमाल कैसे करना है इसका सेवन हर दिन 20 ml दिन में 2 बार खाना खाने से पहले करें तो यह थी जानकारी Altos Apti 15 की यह प्रूड़क्ट पाने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते है हरसिता आईरवदिक हेल्ज और ब्यूटी केर सेंटर तो आज की वीडियो में बस इतना ही धन्यवाद जेल तोस